Hello and welcome friends, Microsoft Excel सीखने के सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की वीडियो Microsoft Excel को ले करके है Excel में VBA की कोडिंग करेंगे और कोडिंग से बनाएंगे एक बटन, कैसे बना सकते हैं, उसी को देखेंगे तो चलिया यह स्टार्ट करते हैं, यह Excel ओपन कर लिया है, आप Excel का कोई भी वर्जन यूज कर सकते हैं, यह तो 2021 है, आप कोई भी वर्जन आप इसका इस्तामाल कर सकते हैं, ठीक है, तो यह जो है, यहाँ पर हम आचके हैं, आपको इक काम करना होगा, यह डवलपर टैब अक् बटन मिलेगा, देखिए, यह दिया हुआ है बटन, तो आपको इसपे क्लिक करना है, और यहाँ पर इसे ड्रैग कर वा लिजएगा, तो यह इस तरीके से आजाएगा, अब देखिए, यह Assign Macro लिखा हुआ आ जाता है, ठीक है, जैसे ही आता है, तो यह लिखा हुआ है, य हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक Message Box बनाएंगे, तो MSG Box लिखा हमने, और MSG Box में क्या दे देंगे, अब क्या करना है, यहाँ कुछ नहीं करना है, इसको सेफ कर लेना है, तो यह सेफ कर लेंगे, हम चलिए, इसको किसी भी नाम से, Macro के नाम से सेफ करते हैं, Macro, ठीक है, तो यहाँ पर Macro कर देते हैं, Macro हो गया, एंटर कर देते हैं, यह सेफ हो जाएगा, और सेफ होने क्वाद आप इसको close नहीं करेंगे, मिनिमाइस कर लेते हैं, और मिनिमाइस करने पद यहाँ देखें, यह बटन दिखाए तो बटन का नाम भी बदल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं, तो यहाँ पर Hello, You are with Touracer आ रहा है, आ रहा है ना, फिर क्लिक किया, फिर वही चीज की Hello, You are with Touracer, तो इस तरीके से एक छोटा सा बटन बनाना मैंने Macro के और VBA के मर्जम से सिखाया आपको, कि Excel में यह आप कैसे कर सकते हैं, ठीक हुआ सु करते हमा हैं, झाल था क्लिक की है, बाल भर सु пользов remember